सब्सक्राइब करें Kamta Cyber TV को और लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें।
Namaskar dosto, मैं राजेश Kamta Cyber TV पे फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Facebook पे फेक प्रोफाइल बनाकर आपके नाम से होने वाली ठगी के संबंध में। कई सारे ऐसी कंप्लेन आ रही हैं जिसमें किसी का प्रोफाइल से उसका पिक्चर लेकर एक नया मैसेंजर पे एक प्रोफाइल क्रिएट किया जाता है और बीमारी के नाम पर या किसी अन्य कारण बतलाकर, प्रॉब्लम बतलाकर लोग आपके जितने भी फ्रेंड रिक्वेस्ट फ्रेंड लिस्ट में लोग हैं उनसे वो ठगी करते हैं, पैसे की डिमांड करते हैं और इस तरह की घटना बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बतलाऊंगा कि ये क्या है और इसे हमें बचना कैसे। इसमें आपके Facebook प्रोफाइल के जो पिक्स होती है उसको वो डाउनलोड करते हैं और मैसेंजर पे एक नया अकाउंट क्रिएट करके वहाँ पर उस फोटो का इस्तेमाल किया जाता है। जिसको भी उस अकाउंट से, उस मैसेंजर से मैसेज किया जाता है, उन्हें लगता है कि आप उन्हें मैसेज कर रहे हैं और वो उस पर विश्वास करके, भरोसा करके उस रिक्वेस्ट पे कि मैं अभी बीमार हूँ या मुझे अभी कोरोना हो गया, इस तरह की बातें कहकर लोग ठगी करते हैं और पैसे की मांग करते हैं और आप भावुकतावश उसमें फंस जाते हैं। तो इस तरह की ठगी से बचने के लिए मैं आपको वीडियो के अंत में एक टिप्स भी दूंगा कि किस तरह से आप इससे बच सकते हैं। यहाँ पे ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अभी तक हम लोग जितना भी प्रोफाइल बनाते हैं उसमें picture guard का इस्तेमाल नहीं करते हैं, जबकि Facebook के द्वारा picture guard की सुविधा दी गई है। आप अपने profile pics को गार्ड कर सकते हैं picture guard के द्वारा और एक बार picture guard को इनेबल कर देने के बाद आपके उस picture guard को न तो डाउनलोड किया जा सकता है और न ही उसे शेयर किया जा सकता है कहीं। यहाँ तक कि उस पिक्चर को या उस प्रोफाइल को और कोई बिना आपके परमिशन के टैग भी नहीं कर सकता है। तो ये सुविधा एक्चुअली में पहले से Facebook के द्वारा दी गई है, लेकिन चूंकि हम लोगों को Facebook के सिक्योरिटी फीचर्स के बारे में जानकारी कम होती है, हम लोग उस पर कभी भी ध्यान नहीं देते हैं, जिसके कारण हमारे Facebook प्रोफाइल का मिसयूज हो रहा है। तो अगर आपने भी अभी तक अपने profile pics में picture guard का जो प्रोटेक्शन दिया गया है यदि एनेबल अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ उसे आप जाकर इनेबल कर लें, ताकि आपके फ़ोटो का या आपका जो वो फ़ोटो है वो ना कोई शेयर कर सके और नहीं डाउनलोड कर सके।
इससे क्या होगा कि अगर कोई प्रोफाइल बनाता भी है, आपका पिक्चर का इस्तेमाल करना चाहेगा तो वो नहीं कर पाएगा, और यदि वो आपके किसी दूसरे पिक्चर का इस्तेमाल करता है तो कोई भी व्यक्ति, कोई भी फ्रेंड आपका वो इजीली आइडेंटिफाई कर सकता है कि आपका ओरिजिनल प्रोफाइल में पिक्स दूसरा है और यहाँ पिक्स दूसरा लगा हुआ है। तो इसलिए वो ठगी से बच जाएंगे और इस तरह से आपके नाम पे होने वाली ठगी जो है वो रुक जाएगी। दूसरी बात ये कि इस तरह के प्रोफाइल बनने से जो एक पैनिक क्रिएट होता है उससे भी आप बच सकते हैं। तो मैं अभी आपको एक दिखलाता हूँ कि किस तरह से हम लोग बहुत सिंगल दो तीन स्टेप्स में आप अपने picture guard को इनेबल कर सकते हैं। देखिए और इसे इनेबल कीजिए।
यहाँ पर आपको profile pics पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए सेकंड लास्ट ऑप्शन है turn on the profile pics guard, picture guard, इसको आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे एक नया बॉक्स खुल जाएगा, इसमें आपको सीधे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ क्या-क्या सुविधा मिलती है यहाँ पे लिखा हुआ है, इसे आप एक बार पढ़ लें। उसके बाद इसे नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे सेव का एक ऑप्शन आएगा, आप इसे सेव कर लें। आप इसे सेव करते हैं, उसके बाद यहाँ एक शील्ड का पिक्चर दिखने लगता है आपके profile pics पे, जिसका मतलब है कि ये आपका अब पिक्चर गार्ड से प्रोटेक्टेड हो गया है।